युवा अवस्ता में आते ही अक्सर लोगों के मन में ये बात आती है कि लव मैरेज अच्छी होती है ये अरेंज मैरेज शादी चाहे माता-पिता की मर्जी से हो या फिर पहले से प्रेम संबन्द में आकर शादी करने की बात हो इससे भी यादा महत्पून बात होती है कि होने वाला पार्टनर कैसा होगा पार्टनर के बारे में एक दो मुलाकात में उसके सुभाव के बारे में पूरी तरह से जानना बहुत मुश्किल होता है और जीवन साथी का गलत चयन आगे चलकर विवाहिक जीवन में समस्याएं भी उत्पन कर सकता है लेकिन दोस्तों आपको इस बारे में चिंता करने की बिलकुल भी जरूद नहीं है क्योंकि अगर आप अपने जीवन साथी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उसकी कुणली दिखा कर जान सकते हैं कि क्या उसके प्यार में सच्चाई है कहीं वे धोखा तो नहीं दे रहा है या दे रही है उसकी पसंद और नापसंद क्या है वह परिवार में अधिक खुश है यह केवल आपके साथी रहने में उनकी पसंद होगी उनकी आर्थिक स्थिती क्या होगी आदी आदी नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका अस्टॉलजर संदीब कटारिया जोतिशास्त के अनुसार किसी भी जातक के सुभाव के बारे में उसकी कुणली से बहुत कुछ जाना जा सकता है राशियां व्यक्ति के सुभाव को प्रभावित करती है इस वीडियो में हम कुम्ब राशि के चरित्र सुभाव आदी के बारे में विस्तार से जानेंगे इसलिए इस वीडियो को स्किप बिलकुल ना करें और वीडियो को आन तक पूरा जरूर देखें क्योंकि अगर आपका भी लव पार्टनर ये जीवन साथी कुम्ब राशि का है तो आपको उनके बारे में बहुत रोचक जानकारी मिलने वाली है तो सबसे पहले बात करते हैं कि कुम्ब राशि के जात्कों का सुभाव और व्यक्तित्व कैसा होता है राशी चक्र में ये राशी ग्यारवेंस्थान पर होती है इस राशी के स्वामी शनी होते हैं ये एक वायुतत की राशी होती है इस राशी के जात्कों का व्यक्तित्व आकर्शक होता ही है कुम राशी के जातक बहुत बुद्दिमान होने के साथ साथ वैवारिक अर्थात प्राक्टिकल भी होते हैं इस राशी के कुछ जातक शर्मीले और शांत सुभाव के होते हैं तो कुछ जातक थोड़े उचसाही और उजवान भी हो सकते हैं इनकी सोचने की शक्ती बहुत बढ़िया होती है इसलिए कोई भी काम को ये बहुत सोच विचार करना ही पसंद करते हैं इस राशी के जातक सभी अवसर पर अपने मन का पूरा अपयोग करते हैं ये बुद्धिमान तो होते ही हैं लेकिन इने कुछ भी समझने में थोड़ा अधिक समय लगता है अब करते हैं कुछ रोचक बाते कुमराशी के जातकों का सभाव कभी कभी बहुत अजीव हो सकता है कभी ये थोड़े डरे डरे दिख सकते हैं तो कभी ये अच्चानक से उत्तेजित भी हो सकते हैं इनका स्वामी ग्रह शनी होने के कारट कुमराशी के जातकों की व्यक्तित्व की गुडवता अर्थात कॉलिटी बहुत बढ़िया होती है कुमराशी के जातक भविश में होने वाली गतिविदियो का अंदाजा लगाने में भी सक्षम हो जाते हैं इसलिए ये आने वाले वर्षों के लिए योजनाय बड़े अच्छे से बना लेते हैं कुमराशी के जातक स्वार्थी बिलकुल नहीं होते हैं बलकि इनमें दया भावना रहती है इसलिए ये जातक जिन लोगों के साथ मिरजुल रखते हैं उनके प्रती सहनभूती भी रखते हैं कुमराशी के जातक अक्सर बुद्धिमान लोगों के साथ ही उठना बैटना पसंद करते हैं इसलिए इनके मित्रों के संक्या थोड़ी बहुत सीमत ही होती है ये जातक कभी भी अने लोगों से असमानता का वेवार नहीं करते हैं यानि की उच नीच भेदभाव नहीं करते हैं इसलिए कुमराशी के जातकों का वेवार सभी को पसंद आता है कुम्राशी के जातकों की पसंद की बात करें तो ये दूसरों की मदद करना, दोस्तों का साथ देना, ग्यान की बाते करना, संगीत आदी में रुची इन्हें ये सब बहुत पसंद होता है कुम्राशी के जातक जिस भी वेवसाय में काम करें, उसमें वे अच्छी तरकी पाते ही हैं कुम्राशी के जातक सरकारी या प्राइविट नौकरी करके उच्छ पद प्राप करने की शमता रखते हैं अपने सोचने समझने की शक्ती और सिक्स्थ सेंस यानि की तीसरी आख के कारण ये अच्छे जोतिशी भी बनते हैं कुमराशी के जातक अपने सिद्धानतों पर द्रिड रहते हैं इन्हें एकान भी बहुत पसंद होता है ये अपने लक्षियों को सफल बनाने के लिए अपनी कलपना शक्ती का पूरा प्योग तो करते हैं साथ ही बहुत मेहनत भी करते हैं अपने कॉशल को साजा करने की उनकी एकच्छा इनके साथ काम करने वालों को हमेशा प्रेलित करती रहती है यानि कि मोटिवेटिक करती है, इंस्पायर करती है कुम राशी के जातकों के धन की बात करें तो इस राशी के जातकों में धन खर्च करने और बचत करने के बीच बढ़िया संतुनन बनाए रखने की बहुत अच्छी प्रतिबा अर्थाट टैलेंट होता है कुम राशी के जातकों के लिए विग्यान, समाजशास्त्र, जेविग्यान, जोतिश, इंजिनरिंग, राजनितिक, सामाजिक कारे, अभिने करना, लेखन, शिक्षक बनना, फोटोग्राफी, आधी के रूप में करिये बनाने के लिए उप्युक्त अफसर मिलते हैं कुम राशी के जातकों को यदि कारे शित्र में अतनी प्रतिवा दिखाने का मौका मिले, तो ये बहुत बढ़िया सफलता हासिल कर सकते हैं इस राशी के जातक अपने पार्टनर में खुद के समान बुद्धिमान रहने की शमता देखते हैं ये प्रेम में बहुत द्रिड होते हैं लेकिन इन्हें दिखावा बिल्कुल पसंद नहीं है कुमराशी के जातक मिलंसार, कल्पनाशी, विनोधी यानि की हुमर और महित्री पूर्ण होते हैं ये अपने पार्टनर के प्रती इमानदार भी होते हैं और अपने पार्टनर की आजादी के पक्षधर भी होते हैं ये अपने पार्टनर के करियर और शिक्षा में सफलता के लिए उनकी पूरी मदद करते हैं कुम्ब राशी के जातक ट्रेम संबंदों में आने से पहले अपने पार्टनर को अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं इसलिए ये पार्टनर की परिक्षा लेने से भी नहीं हीच कचाते कुल मिलाकर कुम्ब राशी के जातक प्रेमे इमानदार और प्रतिबद होते हैं ये अपने पार्टनर के साथ बेग भाव नहीं करते हैं और उन्हें बराबरी का दर्जा ही देते हैं कुम्ब राशी के जातकों की शारीरिक बनावट की बात करें तो ये पतले और लिंबे कतले होते हैं और इनका विक्तित्व जैसकि मैंने पहले भी कहा आकर्शिक ही होता है कुम्ब राशी के जातकों को हड़ियां पेट से संबंद्द समस्या शिदे रोग आदी स्वास्त समस्यां हो सकते हैं इसलिए इन्हें अपने खाने पीने की आदत पर ध्यान देना चाहिए और प्रयाप्ट नींद लेनी चाहिए साथ ही साथ योगा या वैयाम करके इन बिमारियों को पनपने से रोकना चाहिए कुमराशी के जातक अधिक चिंता करने के कारण तन्हाव में भी आ सकते हैं इसलिए इन्हें अधिक चिंता भी नहीं करनी चाहिए और अस्वस्त होने पर तुरंत अपनी शार्जरिक जाच करानी चाहिए दोस्तों अगर आप अपने प्रीमी या जीवन साथी के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो आप अपनी जर्म कुनली के आधार पर हमारे से सटिक परामश ले सकते हैं और हाँ ये एक पीड कंसल्टेशन होगी अगर आप इस रोचिक विशे के बारे में और अधिक विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर इस बारे में आप कई आर्टिकल्स भी पढ़ सकते हैं इस वेबसाइट का स्क्रीन शॉट आपकी स्क्रीन पर अब दिखाई दे रहा है और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे जरूर लाइक करें और शेर करें हम आगे भी बहुत सारे उपयोगी और रोचक वीडियो लाने वाले हैं अगर आप चाहते हैं कि उन वीडियो के जानकारी आपको मिलती रहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वारे निशान को दिवा कर हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंद पाएं आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं और हमारे साथ फेस्बुक स्लैश गोडिस्टालोजी से भी जोड सकते हैं जहां हम अच्छे अच्छे आर्टिकल्स और बहुत सारी जानकारी शेयर करते हैं आपने इस वीडियो को अंग तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अब मैं आपको जल्दी मिलूँगा एक नए और रोचिक वीडियो के साथ नमस्कार झाल झाल झाल